लंबे समय के बाद आज Congress Working Committee की बैठक हुई। बैठक में Sonia Gandhi ने पहले तो केंद्र सरकार पर वार किया, उसके बाद Congress के स्थायी अध्यक्ष के नाम पर चर्चा हुई। चर्चा में Rahul Gandhi का नाम भी गूंजा। ज्यादातर नेताओं ने Rahul Gandhi को अध्यक्ष बनाने की मांग की है, जिस पर Rahul Gandhi ने विचार करने की बात भी कही है। Sonia Gandhi की अध्यक्षता में एक लंबे समय के बाद Congress Working Committee की बैठक हुई, जिसमें कई महत्वपूर्ण बातों का जिक्र हुआ। इस बैठक में एक बार फिर Rahul Gandhi को अध्यक्ष बनाने की मांग उठी। ज्यादातर सदस्यों ने इस बात को दोहराया कि Rahul Gandhi को अध्यक्ष बनाया जाना चाहिए। Rahul Gandhi को अध्यक्ष बनाने की मांग CWC की बैठक में। ये बड़ी खबर है इस वक्त की। पार्टी नेताओं ने एकमत होकर प्रस्ताव रखा। मल्लिकार्जुन खड़गे ने इस बात की जानकारी दी। प्रस्ताव पर Rahul Gandhi ने कहा है कि विचार करूंगा। जो सदस्यों की मांग थी उस पर Rahul Gandhi ने कहा कि इस पर विचार करेंगे वो। CWC की बैठक जिसमें सरकार को कैसे घेरा जाए, इन तमाम चीजों को लेकर संगठन, आने वाले चुनाव और पार्टी अध्यक्ष, ये वो तमाम मुद्दे रहे जिसको लेकर चर्चा हुई इस मीटिंग में। Sonia Gandhi ने इस मीटिंग के दौरान भाषण दिया, जिसमें उन्होंने सरकार की घेराबंदी के साथ साथ उन लोगों को, नेताओं को भी नसीहत दी जो Congress में इस वक्त बगावत के सुर खड़े कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि कोई भी अगर दिक्कत है तो मीडिया के जरिए नहीं, डायरेक्ट मुझसे आकर कहें। और इस बीच सबसे महत्वपूर्ण, जिसका अंदेशा था कि ऐसा होगा, Rahul Gandhi को एक बार फिर अध्यक्ष बनाने की मांग उठी है। Priyanka Gandhi ने भी राहुल को अध्यक्ष बनाने की बात कही है। ये भी बड़ी खबर आ रही है कि Priyanka Gandhi Congress की महासचिव हैं, काफी एक्टिव इस वक्त यूपी चुनावों में वो, और इस बैठक में शामिल होने के बाद उन्होंने भी इस मुद्दे को जोर दिया है कि Rahul Gandhi को अध्यक्ष बनाया जाए।
ABP news आपको रखे आगे।